दोस्तो आज की इस वीडियो में बैक की 6 एफेक्टिव एक्सराइज के बारे में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं वरकाउट एक्सराइज नमर एक वन आर्म डमल रो यह है लेट्स मसल्स की चोड़ाई के लिए काफी अच्छी एक्सराइज मानी जाती है इसे एवी डमल से परफॉम करें याद रहे जब डमल नीचे लेके जाएं तो लेट्स मसल्स को अच्छी तरह स्ट्रेच करें और उपर लेके यह बेक की साथ साथ सोल्डर बलेड के बीच की मसल्स को टारगेट करती है इसलिए इसे कमपाउंड एक्सराइज भी कहते हैं इसमें एवी बेट का इस्तमाल ना करें इसे मीडियम बेट के साथ परफॉम करें इसके तीन सेट तस से बार रिपिटेशन के लगा सकते हैं एक जब बार को आगे लाएं तो बेक को स्कुईज करें और पीछे लेके जाएं तो अपनी लेट मसल्स को अच्छी तरह स्ट्रेच करें इसके तीन सेट बारा से पंदरा रिपिटेशन के लगा सकते हैं एक्सराइज नमर चार वन आर्म सुपिनेटेड लेट पुल डाउन दो अच्छी तरह स्ट्रेच करें इसके आपको तीन सेट दस से बारा रिपिटेशन के प्रते काथ से लगाने हैं एक्सराइज नमर पांच सीटेट केवल रो इसमें आपको सीटिया बेंच पर बैठ जाना है और पैरों को सामने फट्रेच पर रखें और सीधे बैठें हैंडल को पीछे खीचें तो पीछे अपनी बैक को स्कुईच करें दो शेकन डोल्ड करें और हैंडल को आगे लेकर जाएं तो लैट्स मसल्ट को अच्छी तरह स्ट्रेच करें इसके तीन सेट दस से बारा रिपिटेशन के लगा सकते हैं एक्सराइज नमर च्छे बारेबिल के लिए काफी अच्छी एक्सराइज है डैड लिफ्ट आपकी बैक साइट अपर और लोवर बोड़ी पर काम करती है इसे आप बीक में दो वार जरूर करें इसके तीन सेट आठ से दस रिपिटेशन के लगा सकते हैं दोस्तों वीडियो कैसे लगी एक बार कॉमेंट में ज कि लगेड़ीव peculiar झाल के लोवरी इस वीडिव देज़ीन से उर टनमें है इसे लिए ढोवरी है आपार कर बैक आपांदेव में डकॉमेर और दोस्तों marks बन दोस्तों टोस्तों हूं आपार मैं डfinder these guys that all आपいいterm